दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चिकित्सा विभाग राजस्थान, तो जो संविदा के आधार पर जो भर्ती एएनएम और जीएनएम की आने वाली है, एनएचएम की भर्ती होगी। सबसे पहले मैं ये भी क्लियर कर देना चाहता हूँ, नेशनल हेल्थ मिशन और एनएचएम की भर्तियों को लेकर के इस तरीके के कमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि सरकार संविदा पर भर्ती क्यों कर रही है। सबसे पहले एनएचएम के बारे में पता करिए कि एनएचएम की भर्तियां पूरे देश में आती हैं, ऐसा नहीं है राजस्थान सरकार चाह करके तुम्हें एनएचएम में भर्ती कर रही है, ठीक है। यूपी बिहार की बात करें तो नौ नौ दस दस हज़ार वैकेंसीज एनएचएम में भर्ती करते हैं, वो लोग परमानेंट भर्तियां कम करते हैं। तो एनएचएम की भर्तियां आती रहेंगी, रुकने वाली नहीं है, क्योंकि भारत सरकार का इसमें और राजस्थान सरकार का जो तमाम जो स्टेट गवर्नमेंट होती है उनका पैसा फिक्स होता है, साठ चालीस का होता है, सत्तर तीस का होता है। तो एनएचएम की भर्तियाँ तो आएंगी, इसमें राजस्थान सरकार का कोई दोष नहीं है कि भाई एनएचएम की यहाँ पर भर्तियाँ क्यों कर रहे हो आप लोग, तो ये आती रहेंगी। कुछ भी कमेंट करने से पहले आपको दोस्तों पहले पर्याप्त जानकारी जुटानी चाहिए जो आप लोग लिख पा रहे हैं। कल दो वीडियोज डाले थे, उन दो वीडियोज पर यही कमेंट है कि एनएचएम की क्यों कर रही है, परमानेंट क्यों नहीं कर रहे। तो एनएचएम की भर्तियां होती रहेंगी और ये लिखित परीक्षा से ही होती रहेंगी, ठीक है ना। तो संविदा एएनएम और जीएनएम की भर्तियों का कैलेंडर, जो परीक्षा कैलेंडर, वो आपने कल, लोगों ने कल देख लिया होगा, ठीक है, कब परीक्षा है। पद आप लोगों को मैंने बता दिए थे और फिर से बता देता हूँ। सबसे पहले एनएचएम का जो पद है ये एएनएम के पद हैं, एएनएम, ठीक है, ये एएनएम के पद रहेंगे दो हज़ार अट्ठावन एएनएम के पद रहेंगे संविदा एनएचएम भर्ती दो हज़ार तेईस में। अब जीएनएम के जो पद हैं उनकी संख्या है पंद्रह सौ अट्ठासी, ठीक है, ये आप लोगों के होंगे जीएनएम के, ठीक है, ये पद होंगे जीएनएम के तकरीबन सोलह सौ के आसपास, पंद्रह सौ अट्ठासी पद ये रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि एनएचएम में ये जो दो भर्तियां हैं इनकी परीक्षा तिथि तो यहाँ पर जारी हो गई है, तो एनएचएम में और भी लगभग पचास प्रकार के पद हैं, यानी कि एएनएम जीएनएम को हटा लें तो एनएचएम में जैसे फार्मासिस्ट हो गया, लैब टेक्नीशियन हो गया, आयुर्वेद कंपाउंडर हो गया, बहुत सारे कैडर्स हैं, उनकी भर्तियां यहाँ पर अब किस डिपार्टमेंट के द्वारा करवाई जाएंगी, कौन सी भर्ती एजेंसी तय करेगी, वो दोस्तों अभी पता चल नहीं पाया है। हालांकि ये जो टोटल जो भर्तियां हैं तकरीबन बावन सौ हैं, ठीक है, इक्यावन सौ उन्यासी, तो उनमें से आप लोग इक्यावन सौ उन्यासी में ये आप लोग कम कर लीजिए, कितनी आप लोगों की दो हज़ार अट्ठावन और पंद्रह सौ अट्ठासी, ये कम कर लीजिए, ठीक है। तो ये पूरी बात ये छब्बीस सत्ताईस सौ वैकेंसियाँ आप लोग, सॉरी पैंतीस सौ छत्तीस सौ वैकेंसियाँ आप लोग देख लें। बाकी जो बावन सौ के आसपास भर्तियाँ, पंद्रह सत्रह सौ भर्तियाँ हैं, उनमें आप लोगों की फार्मासिस्ट की है, एल टी की है, आयुर्वेद की है, एमओ की है, बहुत सारे पद हैं, ठीक है, आशा कोऑर्डिनेटर, इस इन तरीके के पद हैं। तो वो उनके बारे में पता नहीं कौन सी भर्ती एजेंसी करेगी, मुझे पता नहीं है, बिल्कुल क्लियर साफ कह रहा हूँ। लेकिन एएनएम और जीएनएम की एनएचएम की भर्ती आएगी, पद में बता चुका हूँ। अब आगे की बात करते हैं, परीक्षा में सिलेबस क्या पूछा जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले सिलेबस देखिए, यहाँ पर एनएचएम की होगी और एनएचएम का ये जो सिलेबस है दोस्तों, इसमें देखिए जिस पद के लिए आवेदन किया है उसमें संबंधित प्रोफेशनल योग्यता के विषयों से संबंधित प्रश्न, ठीक है दोस्तों। जैसे उदाहरण के लिए उन्होंने बताया है कि आयुर्वेद चिकित्सक के लिए संवर्ग हेतु आयुर्वेद, होम्योपैथी, यूनानी स्नातक स्तर के प्रश्न, यानी कि जैसे एएनएम क्या है तो आपका जो एएनएम में जो सब्जेक्ट चलते थे फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, या डेढ़ साल के जिन्होंने कर रखी है, तो डेढ़ साल में आपने जो पढ़ा, जो आप लोगों को चलता है सिलेबस, वो रहने वाला, यानी कि विषय ज्ञान जो है वो वो रहने वाला है। तो उसके साठ प्रतिशत सवाल आएंगे। कितने आएंगे? साठ प्रतिशत आएंगे। जो सब्जेक्ट आपने पढ़ा है, आपकी एएनएम में पढ़ाई हुई है, वो साठ परसेंट आएगा, समझिएगा, ठीक है ना। और वो जैसे आपने एएनएम किया उस स्तर से रहने वाला है, ठीक है। अब दूसरी बात, ये तो हो गया साठ प्रतिशत जो सिलेबस है वो आप लोगों का एएनएम का रहेगा, और अगर जीएनएम के हैं तो आप जीएनएम का रहेगा, ठीक है। ये तो हो गई आप लोगों के सिलेबस की बात जो विषय से रिलेटेड है, यानी कि आपका नर्सिंग से रिलेटेड है, वो साठ अंकों का ये हो गया। अब दोस्तों पंद्रह जो अंक हैं उनके लिए क्या आएगा कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन यानी कि नेशनल हेल्थ मिशन जो है उसके अंतर्गत कौन-कौन से कार्यक्रम चलते हैं, कौन-कौन सी योजनाएं चलती हैं। एनएचएम के द्वारा जैसे बहुत सारी योजनाएं चलाई जाती हैं, बहुत सारे कार्यक्रम चलते हैं, टीकाकरण के कार्यक्रम हैं और मतलब जागरूकता के प्रोग्राम हैं या और सरकारी योजनाएं हैं जो एनएचएम से रिलेटेड हैं, तो वो भी पूछी जाएंगी। तो एनएचएम से रिलेटेड जितनी भी सरकारी योजनाएं हैं, संचालित कार्यक्रम हैं, प्रोग्राम्स हैं, वो सब पंद्रह अंकों के होंगे। कितने अंकों के होंगे? पंद्रह अंकों के होंगे। इसके अलावा दोस्तों सामान्य चिकित्सा यानी कि जर्नल जो मेडिसिन है, स्वास्थ्य है, पोषण है, स्वच्छता है, उनसे संबंधित भी प्रश्न आएंगे। और सामान्य ज्ञान के वे प्रश्न जिसमें विभिन्न कार्यक्रम, पॉलिसी, गतिविधियां शामिल हैं। तो पंद्रह अंकों का आएगा आप लोगों का। सामान्य चिकित्सा है, स्वास्थ्य है, पोषण है, स्वच्छता है, इनसे संबंधित, और जो विभिन्न जो कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं या पॉलिसीज जो चल रही हैं या गतिविधियां जो होती हैं उनके बारे में ये पंद्रह अंकों का आएगा। और दोस्तों पाँच प्रतिशत जो आप लोगों का है वो पूछा जाएगा राजस्थान का कला, इतिहास, परंपरा, विरासत, स्थापत्य कला, किले, स्मारक, लोक मेले, संगीत, त्योहार, संस्कृति, पर्यटन स्थल, भाषा, साहित्य, कृतियाँ, बोलियाँ। यानी कि राजस्थान जी के आएगी पाँच नंबरों की। कितने की आएगी? पाँच नंबरों की राजस्थान जी के आएगी आप लोगों के एएनएम और जीएनएम दोनों में। अब दोस्तों पाँच अंकों का आएगा आपका करंट अफेयर्स। कितने का आएगा? पाँच अंकों का आएगा करंट अफेयर्स। तो ये टोटल सौ अंकों का आप लोगों का सौ सवाल आने वाले हैं। अंक इसमें में भी तीन या चार अंकों का एक सवाल होगा या एक का भी एक रख सकते हैं, ठीक है। वो तो मार्किंग से कोई खास खास फर्क पड़ेगा नहीं। सौ सवाल आने वाले हैं और वो सौ सवाल में आप लोगों के साठ तो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होंगे, सब्जेक्ट से रिलेटेड होंगे। पंद्रह जो आप लोगों के हैं एनएचएम की जितनी भी योजनाएँ हैं, कार्यक्रम हैं, उनको रट लीजिएगा, उनसे रिलेटेड होंगे। पाँच पंद्रह प्रतिशत जो सवाल हैं general medicine and health, पोषण, न्यूट्रिशन, स्वच्छता, इनसे रिलेटेड होंगे। और विभिन्न कार्यक्रम, पॉलिसी और गतिविधियाँ जो स्वच्छता को लेकर चलाई जा रही हैं, जो पोषण को लेकर के चलाई जा रही हैं, जो स्वास्थ्य को लेकर के चलाई जा रही हैं, उनसे रिलेटेड होंगे। और पाँच नंबर की राजस्थान जीके होगी, जिसमें आप लोगों को महत्वपूर्ण किले, स्मारक, लोकगीत, संगीत, यानी कि राजस्थान जीके का पाँच नंबर का पोर्शन रहने वाला है। और जो करंट अफेयर्स है, यानी कि करंट अफेयर्स में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर और राजस्थान के संदर्भ में, तो पाँच अंकों की ये करंट अफेयर्स रहने वाली है और टोटल सौ अंकों का रहने वाला है। अब दोस्तों आप लोगों का सवाल ये होगा, भाई ये तो A N M G N M का सिलेबस हो गया, फार्मासिस्ट का मान लो आ जाए भर्ती तो उसमें क्या रहेगा, लैब टेक्नीशियन में क्या रहेगा, तो जिस भी पद के लिए भर्ती आएगी उस सब में यही योगदान रहने वाला है, चाहे आयुर्वेद मेडिकल ऑफिसर की आए चाहे कुछ किसी की भी आए, तो सब में यही रहेगा। साठ प्रतिशत तो रहने वाला है सब्जेक्ट का, बाकी चालीस प्रतिशत अदर्स। इसको आप लोग इस तरीके से भी देख सकते हैं कि जिस तरीके से सी एच ओ का पेपर होता है उस तरीके से भी आप इसको देख सकते हैं कि हालांकि सी एच ओ के में राजस्थान जी के नहीं आता है, लेकिन उसमें अलग जी के आता है, ठीक है, भारत का जी के के संदर्भ में। तो ये पाँच प्रतिशत यहाँ पर, ये देखिए करंट सी एच ओ में पूछा जाता है, वहाँ पे सत्तर तीस का इस तरीके से है, तो यहाँ पे साठ और चालीस का, साठ प्रतिशत में से अगर आपने कंठस्थ कर लिया तो आप लोगों को बहुत अच्छा लाभ हो सकता है। और ये लिखित परीक्षा के मार्फत से आप लोगों की भर्ती रहने वाली है। अंग्रेजी हिंदी दोनों में पेपर आने वाला है, ये भी नहीं है कि भाई एक ही भाषा में आएगा कि आपको दिक्कत हो, ठीक है दोस्तों। ये है पूरा का पूरा सिलेबस के बारे में। और परीक्षा आप लोगों की दो चौबीस सितंबर को होगी, सुबह होगी एएनएम की और शाम को होगी चौबीस सितंबर को जीएनएम की, ठीक है साथियों। ये परीक्षा का बात है। और काफ़ी लोगों ने कल एक कमेंट और भी किया जो मैंने बोनस अंकों को लेकर के बताया था। तो देखिए साथियों, मैं बिल्कुल क्लियर कर देना चाहता हूँ मेरी तरफ से, और मेरी तरफ से नहीं, जो आदेश बोनस अंकों को लेकर के जारी किया गया था, तो उनको ये बोनस अंक तो देंगे, निश्चित तौर पर देंगे, चाहे परीक्षा हो रही है ठीक है, परीक्षा तो हो ही रही है। तो ये मेरे अकॉर्डिंग और जो ये आदेश है इसके अकॉर्डिंग, क्योंकि मैं फेंकता नहीं हूँ कि भाई मैंने आप लोगों को और ना ही ये किसी को खुश करने या दुखी करने के लिए चीज़ें बताता हूँ, जो फैक्ट्स हैं वो बता रहा हूँ। तेईस चौबीस तक जो भी, चौबीस मार्च तक जो भी भर्ती आएंगी, मार्च 2024, अगले वर्ष मार्च तक जो भी भर्ती आएगी उसमें बोनस अंक यही रहने वाले हैं जो कोविड में काम कर चुके हैं। और ये कोविड में काम करने वालों को मिलेंगे बोनस अंक, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भाई इसमें जो औरों को भी मिल जाएगा। किसको? जैसे कोई एनएचएम में लगा है और कोई मतलब यूटीबी में पहले का लगा हुआ है और कोविड से पहले हट गया, या कोविड के बाद लग गया, जैसे तेरह फरवरी 2022 के बाद लग गया, ठीक है, तो उसको बोनस अंक नहीं मिलेगा, ठीक है ना। जो 22 मार्च से मा-, 22 मार्च 2020 से 13 फरवरी 2020 के दौरान कोविड में जिसने काम किया उसको ये 15 अंक परीक्षा, चाहे कोई भी भर्ती आए नर्सिंग की, उसमें मिलेगा ही मिलेगा। इसमें कोई किंतु परंतु मुझे कहने में नहीं है, क्योंकि मेरे सामने सबसे बड़ा आधार ये है, ठीक है, मेरे सामने सबसे बड़ा आधार ये है, ठीक है। और ये कोविड में जिन्होंने काम किया उन उनको ही है। कोविड से पहले लग रहे हैं तो नहीं मिलेंगे, कोविड के बाद लगे तो भी नहीं मिलेंगे। ये सिर्फ दो साल के दौरान जो लगे और हटे उन सब उनको पंद्रह अंक दिए जाएंगे। अब जब उनको पंद्रह अंक देंगे तो ये पिचासी पंद्रह के हिसाब से हो जाएगी भर्ती, ठीक है। पिचासी पंद्रह, पिचासी उनका पेपर्स का वेटेज ले लिया जाएगा, पंद्रह उनका बोनस अंक जोड़ दिए जाएंगे। तो ये जो पंद्रह अंकों की आप लोग बात कर रहे हैं कि भाई उनके पंद्रह अंक ज़्यादा हो जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि भाई उनके पंद्रह अंक ज़्यादा होने से कोई ख़ास फ़र्क पड़ेगा। अगर आप लोगों में कैपेसिटी है पढ़ने की, साठ प्रतिशत ये ले सकते हो, ये पंद्रह प्रतिशत ले सकते हो, इसमें से भी आप दस ले सकते हो, और ये दो दस नंबर के साथ इसमें भी अगर पाँच छः तो लोगे तो कितना कर लोगे यार, बहुत अच्छा कर सकते हो आप लोग। ऐसे पैनिक नहीं होना कि भाई सब कुछ उनके लिए है। आप लोगों का ही तो कहते रहते हैं कि परीक्षा के साथ चाहे बोनस दे दो लेकिन भर्ती कराओ परीक्षा से। अब जब इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं तो एक और कमिटमेंट आता है कि भाई नहीं अब बोनस मत दो, ये लिखित परीक्षा में इनको बोनस क्यों दे रहे हो। देखो मेरे स्तर से कुछ नहीं हो रहा भाई, मैं नहीं दे रहा, और मेरे जैसों को तो अगर कोई बना दे कुछ इस तरीके का करने के लिए तो मैं तो नानी याद दिला दूं कि किस तरीके से भर्तियां होती हैं और किस तरीके से परीक्षाएं होती हैं, ठीक है। लेकिन हम कुछ नहीं है, आपके बराबर ही हूँ मैं, आम इंसान ही हूँ। इसलिए दोस्तों आप लोग कमेंट करते हैं, मुझे बहुत सारे कमेंट्स को लेकर के बुरा भी लगता है, बहुत सारे बच्चे अच्छा भी कमेंट करते हैं, उनको लेकर अच्छा भी लगता है, लेकिन मेरे हाथ में कुछ नहीं है। मैं एक इन्फॉर्मर हूँ आप सब लोगों का, आप सब लोगों का बड़ा छोटा भाई भाई हूँ, ठीक है। आप मेरे सब छोटे बड़े भाई बहन हो, तो मेरा कतई मकसद नहीं होता कि आप लोगों के हर्ट के साथ हम खेलें, आप लोगों को हम परेशान करें। मैं ये कहता हूँ, देखिए चिकित्सा व्यवस्था जो राजस्थान में है, चिकित्सा के जो हाल हैं किसी से छुपे नहीं है साथियों, और इन सब के जिम्मेदार आप और हम लोग ही हैं, ठीक है। आप हम इसलिए हैं कि कोई भी संविदा पे भर्ती आती है हम लोग पलक पावड़े बिछा के चले जाते हैं। अभी अजमेर में आई थी यूटीबी का, कई हज़ार फॉर्म भरे गए हैं, किसी को कहने के बाद एक तरफ लिखेंगे लिखित परीक्षा से भर्ती हो, दूसरी तरफ यूटीबी का फॉर्म डाल देते हैं। तो भाई असलियत यही है, वास्तविकता यही है। विरोध करेंगे बोनस अंक भर्ती का, लेकिन पीछे से बोनस जहाँ मिलते हैं जिस भर्ती में जिस तरीके से उसमें घुस जाते हैं, फिर कहेंगे जिंदाबाद भाई अब ये कर दो वो कर दो। तो भाई जब तक ये सोचा नहीं जाएगा ना आप लोगों के द्वारा तभी रहेगा। मुझे कहने से क्या फ़ायदा, और मैं तो जो गलत होता उसको उठाता भी रहा हूँ, ठीक है। तो ये जानकारी है साथियों, ये आप लोगों के सामने सिलेबस ओवरऑल रहने वाला है। इसमें थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है तो वो हो सकता है, बाकी लगता नहीं है कुछ चेंज होगा। चाहे तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है, यहाँ से, ठीक है, यहाँ से आप लोग ले सकते हो इसका स्क्रीनशॉट और इसे देख सकते हो कि क्या-क्या पूछा जाएगा, ठीक है। सौ अंकों का सवाल होगा। अब भाई डिटेल में इसके जो टॉपिक्स हैं ना वो तो देखिए पता नहीं है आप लोग लोगों के सामने है, सारे डिटेल में ही है। आप लोगों के जो परि जो प्रोफेशनल जो योग्यता है, डिप्लोमा डिग्री है, उसमें जो पढ़ा हुआ आप सबको पता है क्या-क्या टॉपिक्स पढ़े हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की योजनाएँ और जो कार्यक्रम है वो सबको पता है कौन-कौन से हैं, ठीक है। पोषण, चिकित्सा, स्वास्थ्य, इन सबको पता है कौन-कौन सी चीज़ें हैं। और राजस्थान का इन्होंने टॉपिक दे ही रखा है। और समसामयिक घटनाएं हैं जिसमें खेल, राजनीति, किताबें किसने लिखी, किसने कौन सी पुस्तक लिखी, या कोई ऐसी महत्वपूर्ण घटना हो गई, या कोई सम्मेलन हो गया हो, इनसे रिलेटेड ये आप लोगों की करंट आएगी, ठीक है। तो कोई बड़ी बात है नहीं। तो धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अब रही बात भर्ती की, तो ये आप लोग आज सोलह मई है, ठीक है, आप लोग जून के पहले सप्ताह तक ये भर्ती विज्ञप्ति देख लेंगे, ठीक है। जून के पहले सप्ताह तक आप लोग ये भर्ती विज्ञप्ति देख लेंगे, ठीक है। पंद्रह से बीस दिन के अंदर ये विज्ञप्ति है आप लोगों की आ जाएगी। ये जानकारी थी। और चैनल के साथ जुड़े रहें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, बहुत सारे लोग सब्सक्राइब भी नहीं कर रखे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, तुम्हारा कुछ नहीं जाता तो मेरा बहुत कुछ चला जाता, तुम सब्सक्राइब नहीं करते हो तो, ठीक है। बहुत कम बोलता हूँ सब्सक्राइब करने के लिए, लेकिन आज कर लीजिएगा। धन्यवाद। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।